Good morning student, how are you all? बेटे आप सभी अपने घरों में सुरक्षित और अच्छे होंगे। अगले वीडियो में, पिछले वीडियो में बेटे हमने पार्ट नौ पढ़ा था सदाचार, जिसका शीर्षक था सदाचार। आज हम इसके प्रश्नोत्तर करेंगे। इसके प्रश्नोत्तर का बेटे मैंने आपको पीडीएफ सेंड किया था, आप सभी ने उसको देखा होगा और उसके प्रश्न उत्तर किए होंगे। आज मैं उन प्रश्न उत्तर को आपको एक बार एक्सप्लेन कर रही हूँ जो इस प्रकार से हैं। आपकी क्वेश्चन आंसर्स में पहला प्रश्न है आपके इस पाठ के कठिन शब्द कुछ इस तरह से हैं। बेटे पहले आप एक बार कठिन शब्द पे नजर डालिए। सामाजिक, समाज में रहने कर कोई कार्य करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? सामाजिक। अनुकूल, किसी कार्य में मतलब किसी काम के हिसाब से किया गया कार्य क्या कहलाता है? मतलब पक्ष में किया गया कार्य क्या कहलाता है? अनुकूल। गुरुजनों मतलब आपके अध्यापक, गुरुजन, ठीक है। कष्ट, पीड़ा पहुंचाना मतलब किसी को देना, किसी तक या कोई चीज पहुंचाना है ना, देना। व्यवहार आपकी बोलीचाली है ना, आपका रहने का बोलने का तरीका। ईमानदारी पूर्ण, ईमानदारी के साथ। सदाचार अच्छा व्यवहार, सदाचारी मतलब अच्छा व्यवहार करने वाला। सम्मान किसी का आदर या रिस्पेक्ट करने वाला करना। आवश्यकता, आवश्यक मतलब किसी कोई जरूरी कार्य। अनुशासित मतलब नियमों से रह, नियमों के अनुकूल रहना, अनुशासित, अनुशासन कहलाता है, है ना। अनु, मतलब नियमों के अनुकूल किया गया कार्य क्या कहलाता है? अनुशासन, है ना। और उसी के अनुसार कार्य करना क्या कहलाता है? अनुशासित। अखंड जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। प्रसन्नता, खुशी होना। तपस्या, कठोर मतलब परिश्रम, परिश्रम करना क्या कहलाता है? तपस्या। संपर्क, किसी के आपस में बातचीत करना है ना, कांटेक्ट में रहना, वो क्या कहलाता है? संपर्क। परिस्थितियां होती हैं हमारी सिचुएशंस, ठीक है, वो होती है परिस्थितियां। अनुकरणीय मतलब कोई कार्य ऐसा जिसको हम उसके अनुसार कार्य करें। अनुकरणीय का जैसे होता है इंग्लिश में हम बोलते हैं उसे फॉलो करना, ठीक है। सामर्थ्यवान, सामर्थ्यवान होता है किसी मतलब उसमें कैपेसिटी है ना, जितनी कैपेसिटी है वो, वो सहनशीलता, सहन करने की शक्ति है ना, सहन शक्ति, सहन करने की शक्ति। विपत्तियां होती हैं मुसीबतें, है ना। इसके आप कठिन शब्दार्थ देखिए। अनुकूल मतलब होता है उसके अनुसार, अभी मैंने जिस तरह से आपको बताया। प्राणी मतलब जीव। सदाचार, नैतिक आचरण मतलब अच्छा व्यवहार। आदर, सम्मान।
मधुर वचन, मीठे बोल, विनम्र होता है सुशील, उत्तम चरित्र अच्छा चरित्र, आनंद आनंद का मतलब होता है बेटे खुशी, संयम, मन को नियंत्रण करना, अपने मन को एकदम नियंत्रण में करना क्या कहलाता है? संयम, संयमी जिसे हम बोलते हैं, अखंड जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते या कभी न टूटने वाली। विपदा, संकट, मुकाबला करना, किसी से लड़ाई करना, विपत्ति होता है संकट, विपत्ति, संकट, मंजिल, लक्ष्य, सामर्थ्यवान, समर्थ्य मतलब योग्य है ना। अब बेटे हम आपके वो मौखिक प्रश्न करेंगे। मौखिक प्रश्न में पहला प्रश्न है आपका, सदाचार किसे कहते हैं? इसका उत्तर देखिए बेटे, नियम, समाज में नियम, समाज के नियमों के अनुकूल किए गए कार्य क्या कहलाते को सदाचार कहते हैं। समाज के नियमों के अनुकूल किए गए कार्य को सदाचार कहते हैं। दूसरा प्रश्न है आपका, विपत्ति में क्या करना चाहिए? विपत्ति में विचलित नहीं होना चाहिए और पूरी ताकत से उसका मुकाबला करना चाहिए। विपत्ति में विचलित नहीं होना चाहिए और पूरी ताकत से उसका मुकाबला करना चाहिए। सद्गुण से क्या तात्पर्य है? व्यवहार में अच्छे गुणों का होना सद्गुण कहलाता है। अगला प्रश्न है आपका, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में रहकर वह कई तरह के काम करता है। दूसरा है आपका, सदाचारी बनने के लिए ईमानदार होना आवश्यक है। दूसरा प्रश्न है, सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्टक में लिखिए। उत्तम व्यक्ति के गुण हैं, मतलब उपयुक्त सभी, क्योंकि गुरुजनों का आदर करना, मधुर बोलना, विनम्र रहना, ये सभी क्या है, उत्तम व्यक्ति के गुण हैं, तो उपयुक्त सभी आएगा, इस पे टिक कीजिए। सत्य बोलना एक प्रकार की तपस्या है। कैसी तपस्या है सत्य बोलना? अखंड तपस्या है। प्रश्न तीन है आपका, व्यक्ति के सदाचारी होने की पहचान किससे होती है? इसका उत्तर देखिए, व्यक्ति के सदाचारी होने की पहचान उसके अच्छे व्यवहार से होती है। एक बार फिर से देखिए, व्यक्ति के सदाचारी होने की पहचान उसके अच्छे व्यवहार से होती है। अगला प्रश्न है आपका, सदाचारी व्यक्ति में कौन कौन से गुण होते हैं? सदाचारी व्यक्ति में गुरुजनों का आदर करना, सत्य बोलना, सेवा करना, किसी को कष्ट न पहुंचाना, मधुर वचन बोलना, विनम्र रहना, बड़ों का आदर करना आदि गुण होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रतिकूल परिस्थितियों में सदाचारी व्यक्ति विचलित क्यों नहीं होता? सदाचारी व्यक्ति अपने असीम धैर्य और सहनशीलता जैसे गुणों के कारण प्रतिकूल परिस्थितियों में भी विचलित नहीं होता है। एक बार फिर से देखिए, सदाचारी व्यक्ति अपने असीम धैर्य और सहनशीलता जैसे गुणों के कारण प्रतिकूल परिस्थितियों में भी विचलित नहीं होता। अगला प्रश्न है आपका, सदाचारी, सदाचार सफलता का मार्ग है कैसे? इसका आंसर देखिए, सदाचारी व्यक्ति के सद्गुणों के कारण उसके कार्य में ही सहजता से बन जाते हैं। सदाचारी व्यक्ति के सद्गुणों के कारण उसके कार्य सहजता से बन जाते हैं। उसमें विपरीत परिस्थितियों से मुकाबला करने की क्षमता होती है, इसलिए सदाचार सफलता का मार्ग है। अगला प्रश्न है, महापुरुषों, महापुरुष हमारे आदर्श क्यों हैं? इसका उत्तर देखिए, महापुरुषों में सदाचार के बल पर अपनी असीम शक्ति को प्रकट करने का सामर्थ्य होता है। उनके द्वारा किए गए कार्य महान होते हैं, इसलिए वे हमारे आदर्श होते हैं। एक बार फिर से देखिए, इस महापुरुषों में सदाचार के बल पर अपनी असीम शक्ति को प्रकट करने का सामर्थ्य होता है और उनके द्वारा किए गए कार्य महान होते हैं, इसलिए वे हमारे आदर्श होते हैं। अब भाषा की बात के प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है इसमें, बेईमान झूठा व्यक्ति महापुरुष। इसमें आपको बेईमान भी लिखना है बेटे, और फिर उसके आगे लिखना है झूठा व्यक्ति। महा प्लस पुरुष क्या हो जाएगा? महापुरुष, महान कार्य करने वाला व्यक्ति। पर प्लस उपकार, परोपकार परोपकार हो जाएगा दूसरों की भलाई के लिए किया गया कार्य। अगला प्रश्न है विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। इसमें विलोम शब्द लिखने हैं, ईमानदार, बेईमान, सम्मान, अपमान, निर्भय, डरपोक, अनुकूल, प्रतिकूल, सद्गुण, दुर्गुण आदि। इस तरह से बेटे आपको ये अपने प्रश्न उत्तर करने हैं और इसके अन्य प्रश्न उत्तर का मैंने जो आपको पीडीएफ सेंड किया है, आपको उसमें से इसके अन्य प्रश्न उत्तर करने हैं। ठीक है, वो आपके पास होगा तो आपको उसी में से ही आपके इसके अन्य प्रश्न उत्तर करने हैं। तो आपको ये बुक वाले प्रश्न, कोष्टक वाले प्रश्न और ये एमसीक्यूज वाले बुक में और ये भाषा की बात वाले दोनों प्रश्न आपको बुक में करने हैं। बाकी ये मौखिक प्रश्न और ये प्रश्न आपको अपनी नोटबुक में करने हैं और अपने पाठ दस को एक बार रीड करके उसके एक, उसका एक पेज सुलेख आपको अपनी नोटबुक में करना है। ये आज आप, आज का आपका होमवर्क है है ना? तो ये आप अपने आप कंप्लीट करके रखना। अगले वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.